गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम लोग MATHEMATICS CLASS में CHAPTER नंबर 6 का पेज नंबर 97 एंड 98 सॉल्व करेंगे। आज का टॉपिक है TILING PROBLEMS, ठीक है ना। TILING PROBLEM से रिलेटेड कुछ हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ पे question first, question number one है, there is a garden in Anu's house. Anu के हाउस में एक गार्डन है। In the middle of the garden there is a path. Garden के मिडिल में, बगीचे के मिडिल में एक पाथ, एक रास्ता है। They decided to tile the path using the tiles of length 2 feet, 3 feet and 5 feet. वह अपने गार्डन में वो डिसाइड करना चाहता है कि हम उस, उस जो रास्ता है उसमें टाइल्स लगा दें, ठीक है ना। और टाइल्स की जो साइज है 2 फीट, 3 फीट और 5 फीट, ठीक है ना। तीन तरीके की टाइल्स हैं, एक 2 फीट की, दूसरी 3 फीट की और तीसरी 5 फीट की, ठीक है ना। The mason tile the first row with 2 feet tiles, second row with 3 feet tiles and third row with 5 feet tiles. जो मिस्त्री होता है, टाइल्स लगाने वाला है, तो वो क्या कर रहा है, पहली रो पे 2 फीट की टाइल्स लगा रहा है, सेकंड रो पे 3 फीट की एंड थर्ड रो पे 5 फीट की टाइल्स लगा रहा है, ठीक है ना। The mason has not cut any of the tiles, वो कोई भी टाइल्स को कट नहीं करता, काटना नहीं, काटता नहीं है। Then what is the shortest length of the path, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे ये बताना है कि shortest length of the path, सबसे छोटी लेंथ का जो रास्ता कौन बने, कितनी बनेगा, ठीक है ना। और सबसे छोटी लेंथ का रास्ता क्या होगा, वो लेंथ आपको बतानी है, ठीक है ना। वो शॉर्टेस्ट लेंथ क्या होगा रास्ते की। तो यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा कि हमें 2 फीट, 3 फीट एंड 5 फीट से निकालना है। अगर पूछा जाए शॉर्टेस्ट लेंथ पाथ, ठीक है, तो यहाँ से क्लियर हो गया है कि shortest length of the path is the smallest common multiple of 2, 3 and 5। तो यहाँ हमें क्या निकालना होगा, 2, 3 एंड 5 का क्या निकालना होगा, स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है ना। इन ये 2, 3, 5 के हम एक रफ वर्क करेंगे, क्या निकालेंगे, इनके मल्टीपल्स लिखेंगे और मल्टीपल में 2, 3 लिखने के बाद देखेंगे सबसे स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल कौन सा है। तो मैं आज उसका रफ वर्क करके आपको दिखाता हूँ, चलिए। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है मल्टीपल ऑफ 2, जो मल्टी 2 के मल्टीपल्स कौन होते हैं, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 एंड 30। तो मैंने 30 तक लिखे हैं सभी। इसी तरीके मल्टीपल्स ऑफ 3 के लिख दिए, 3 से 30 तक लिख दिए हैं, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 एंड 30।
इस तरीके हमने फाइव के मल्टीपल्स लिख लिए हैं थर्टी तक, five, ten, fifteen, twenty, twenty five and thirty, ठीक है ना। इनमें तीनों में सबसे जो पहला स्मॉल कॉमन मल्टीपल्स मिलता है वो क्या है, थर्टी। सभी में कॉमन क्या है, थर्टी, तो इसमें भी थर्टी आ रहा है कॉमन, और थ्री के मल्टीपल्स में भी थर्टी है एंड फाइव के मल्टीपल्स में भी थर्टी है। मतलब पहले जब स्टार्टिंग करते हैं शुरू से तो सबसे स्मॉल जो कॉमन मल्टीपल्स आ रहा है थर्टी, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने आंसर लिख दिया clearly the shortest length of the path is the smallest common multiple of two, three and five, ठीक है ना। तो जो smallest common multiple two, three and five का होगा वही क्या होगा, shortest length of the path, वो क्या होगी, वो उस पाथ की शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट लेंथ होगी, ठीक है ना। तो इसको दूसरी तरीके से इसलिए लिख सकते हैं कि जो smallest common multiple is thirty है, so shortest length is thirty feet, क्योंकि ये किसमें दिए थे, सभी फिट में दिए थे ना, तो इसका आंसर लिख दो। तो यहाँ पर इसका ये आंसर लिख दिए दे रहे हैं, smallest common common multiple is thirty, so shortest length is thirty feet, ये आंसर आ गया, थर्टी फीट ये उसका आंसर होगा, ठीक है ना। इस तरीके आपको पूरा सॉल्व करना है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Manoj has made a new house, Manoj ने एक नया घर बनाया है। He wants to lay tiles on the floor, वो अपने फर्श, जो उसकी हाउस के फर्श है फ्लोर पे, उस पर टाइल्स लगाना चाहता है। The size of the room is nine feet into twelve feet, जो रूम की साइज है उसकी लेंथ एंड ब्रेथ क्या है, नाइन एंड ट्वेल्व है, ठीक है ना। In the market there are three kinds of square tiles, market जब वो जाता है तो मार्केट में तीन तरह की टाइल्स मिलती हैं स्क्वायर शेप में। पहला है वन इज टू वन, ठीक है ना, एक टाइल्स है one foot into one foot, तो दूसरा है two feet multiplied by two feet, मतलब one foot into one foot, दूसरा है two feet into two feet, और थर्ड टाइल्स है three feet into three feet. Means इसमें जो पहली वाली टाइल्स का साइज है वन बाई वन है, और ठीक है ना, और दूसरी जो टाइल्स है टू बाई टू और तीसरी की थ्री बाई थ्री, ठीक है ना। ये तीन, तीन काइंड से तीन प्रकार की टाइल्स हैं। अब यहाँ पे पूछा गया which size of tiles should he buy for his room so that he can lay it without cutting, कौन सी प्रकार की वो टाइल्स परचेज करे, खरीदे मार्केट से, जिससे उसको बिना कट करे हुए, बिना टाइल्स को काटे हुए अपने फर्श पे, जो रूम के फर्श में लगा ले, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे फुट और फिट में डिफरेंस समझ लेना, वो जो सिंगुलर होता है उसको फुट कहते हैं और जो प्लूरल फॉर्म होता है उसको फिट कहते हैं, ठीक है ना, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है ना। अब यहाँ पे उसके जो ये हाउस जो हाउस का रूम था, ठीक है ना, उसके हाउस का रूम नाइन इंटू ट्वेल्व है, ठीक है ना। अब हमें ये तीन प्रकार की टाइल्स दी हुई हैं, चलिए हम फाइंड करते हैं कौन सी फिट होगी कौन सी फिट नहीं होगी, ठीक है ना। अगर यहाँ पे देखिए वन टू थ्री में तो जो टू है ना वो हमें इनका साइज देखना है, तो टू तो ट्वेल्व, ट्वेल्व, टू ट्वेल्व को डिवाइड कर देगा लेकिन नाइन को नहीं डिवाइड कर पाएगा। मीन्स यहाँ पे ये इसका मतलब ये है two is not common factor of nine and twelve. Two nine और ट्वेल्व का कॉमन फैक्टर नहीं हो सकता है, ठीक है ना, क्योंकि जो नाइन है टू से डिवाइड नहीं होगा, ठीक है ना, इसलिए जो टू फीट वाली टाइल्स है वो यहाँ पर फिट नहीं बैठेगी, उसको कट करना पड़ सकता है, ठीक है ना, कट करना पड़ेगा। इसलिए कौन कौन सी टाइल ले जाएगा, वन फुट वाली और थ्री फीट वाली, ठीक है ना, वन फीट स्क्वायर वाली और थ्री फीट स्क्वायर वाली टाइल्स ही ले जाएगा, ठीक ना। तो इसका आंसर लिख देंगे, तो इसका आंसर लिख दिया है as two is not common factor of nine and twelve, two nine और ट्वेल्व का कॉमन फैक्टर नहीं है, so tiles of size two feet multiplied by two feet can not be laid down in the room without cutting, बिना काटे दो फीट वाली टाइल्स को नहीं लगाया जा सकता। But one and three are the factor of nine twelve, जो नाइन और ट्वेल्व का जो वन और थ्री है वो फैक्टर है, so he should buy tiles of one foot multiplied by one foot, one foot वाली टाइल्स खरीदे आर अथवा three feet by three feet, यहाँ पे थ्री है, ठीक है ना। तो इसमें से कोई वो परचेज कर लेगा, so that he need not to cut it, तो उसको काटना नहीं पड़ेगा। तो वन या वन वाली परचेज कर ले या थ्री वाली परचेज कर ले या दोनों कर ले, तो उसको काटना नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट ये थर्ड क्वेश्चन है, इसमें तीन हाउस बने, रानीज हाउस, गीताज हाउस और Naseema house. Rani, Geeta, Naseema live near each other, वो तीनों एक आस पास अपने दो तीनों पास पास रहते हैं एक दूसरे के। The distance from their house to the road is 90 feet, road से तीनों की डिस्टेंस कितना है, 90 feet. They decided to tile the path on the road, they all bought tiles from different design and length, ठीक है ना। वो अपने जो रास्ता है वो रोड तक पहुंचने का उस पर टाइल्स लगाना चाहती हैं और वो तीनों अलग-अलग डिज़ाइन के अलग-अलग लेंथ की वो टाइल्स लगाना चाहती हैं। Rani bought the shortest tile, Geeta bought the middle size and Naseema bought the longest one. Rani है जो सबसे छोटी टाइल लगाना चाहती है, गीता मिडिल वाली साइज़ की और नसीमा सबसे बड़ी साइज़ की। If they could tile the path without cutting any of the tiles, what is the size of tiles each has bought. अगर वो ऐसी कोई साइज़ की टाइल आए जिससे कि उनको टाइल्स को कट ना करना पड़े और आराम से उनके, उसके, उनके रास्तों पे लग जाए, ठीक है ना। तो आपको वो साइज आपको बतानी टाइल्स की क्या साइज होगी और सजेस्ट करना है तीन सोल्यूशन इस कि ये कैसे आप आंसर इसका निकालें, फाइंड करना है, ओके।
अगर 90 के फैक्टर किए जाएँ तो one two three five six और 9 इन सभी से डिवाइड हो जाएगा, ये इसके फैक्टर भी निकल आएंगे। तो पॉसिबल टाइल्स की साइज़ क्या होगी, one is to one, two is to two, three is to two, five is to three, six is to six और नाइन इज टू साइज़ की होगी, ठीक है ना। तो सबसे छोटी लेनी थी रानी की तो वन वाली ले लीजिएगी, और जो गीता को तो टू फुट टू फीट वाली और नसीमा थ्री फीट वाली ले लेगी, ठीक है ना। तो ये इसके फैक्टर निकाल लेंगे सभी। तो जो सबसे छोटी साइज़ की होगी गीता, फिर गी, रानी, फिर गीता, फिर नसीमा, इस तरीके से कर लेंगे, ठीक है ना। तो आज की एक्सरसाइज में इतना ही करना है, बाकी फिर नई वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।